नमस्कार, स्वागत है आपका देश की बेटियों को समर्पित हमारी खास पेशकश में अगर आपको चारों तरफ अपराध और निराशा भरी खबरें परिशान करती हैं तो हमारी कोशिश है आशा की उम्मीद जगाएं आपको ऐसी बेटियों से मिलाएं जो अपने छोटे छोटे प्रयासों से देश का नाम रोशन कर रही हैं हालात का रोना रोने की बजाए इन बेटियों ने अपनी मेहनत पर भरोसा किया तो साथ समाज और व्यवस्था ने की दिया रेतिले टीलों के लिए पहचाने जाने वाले राजस्थान का एक मात्र परिटक स्थल है माउंट आबू आदिवासी इलाके के साथ साथ अध्यात्म की गूंश भी यहां की वादियों में सुनाई पड़ती है इन्हीं खूबसूरत चोटियों की शान बढ़ा रही है यहां की एक बेटी सियावा राजस्थान के सिरोही जिले में एक हजार की आबादी वाले इस गाव की पहचान दुनिया की 40 से ज़ादा देशों में है और यह पहचान दिलाई है यहां की एक आदिवासी बेटी ने गाव की पीली मिटी को सांचों में ढाल कर रंगों से सजाती इस बेटी का नाम टीपू है जो अपने हाथों के हुनर से बेजान मुर्तियों को जीवन्त बनाती है राजस्थानी परिवेश को अपनी कला से दुनिया भर में पहुंचाने वाली टीपू ने शुरुवात पेट भरने के लिए की थी क्योंकि 15 साल पहले पती की अचानक मौत के बाद चार बच्चों की परवरिश एक चुनौती थी उस वक्त आदिवासी परंपराओं के मुताबिक समुदाय ने पुनर विवाह की सलाह दी लेकिन बच्चों के भविशे के मद्दे नजर टीपू ने आत्म निर्भर बनने का रास्ता चुना 2001 में राजस्थान आदिवासी मिट्टी शिल्प नामक संस्था बनाई दूसरी महिलाओं को भी जोडा और हाथ के हुनर को विरासत संजोने में लगाया हाथ कंगन को आरसी क्या पीपू की महनत रंग लाई हस्थ शिल्प के केंद्र उदैपूर की एक संस्था ने इने अपने साथ जोडा नाबाड ने भी इनकी कला को पर्खा नतीजा ये हुआ कि इन खुबसुरक मूर्तियों की मांग बढ़ने लगी देश ये नहीं दुनिया भर में निर्यात की जाने वाले इन कलाकृतियों को अंतराष्ट्रिय मंचों पर जगह मिली और 2006 में राष्ट्रपती ने टीपू को संबानित किया जनजातिक शेत्र में काम करने वाली ये बेटी आज सुविधा संस्था की कोशा ध्यक्ष है तो खुद के आदिवासी मिट्टे शिल्प फेडरेशन की सचिव कभी स्कूल नहीं जाने वाली बेटियों के लिए वे इन मूर्तियों से भी खुबसूरत मिसाल है ये बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है आपके आसपास आपने कई बार ससुराल में बेटियों पर जुल्म की कहानिया सुनी होंगी या फिर समाज से मिलने वाली प्रतिक्रियाएं भी देखी होंगी लेकिन अब वक्त बदल रहा है बेटियां सबक ले सकती है मध्यपृदेश की कमला बाई से जिसने अपने हक के लिए आवाज उठाई तो साथ पूरे गाम ने दिया मध्यपृदेश के बरखेडा हसन गाम की कमला बाई की ये बड़ी उपलगती है माता-पिता बच्पन में ही दुनिया से चले गए थे चौदे साल की उम्र में भाई ने शादी कर दी ससुराल पहुंची तो पती शराबी निकला जिना मुश्किल था लेकिन परिवार बनाए रखने के लिए कमला ने सब कुछ बरताश्ट किया दस साल तक पती के जुल्मों का शिकार होती रही बच्चों की परवरिश से भी समझोता किया लेकिन आखिरकार सब्र का बांध तूटा और फिर आगे बढ़ी तो नदी के बहाव की तरह कमला ने पीछे नहीं देखा मजदूरी कर अपने तीन बच्चों को पाला तो करमटता और सजकता से आशा कारे करता बनी अपने काम और व्यभार से कमला ने गाम वालों का दिल जीत लिया और महिलाओं की आवाज बनी और फिर किस्मत महरबान हुई गाम की सरपंच की सीट अनुसोचित जाती के लिए आरक्षित हुई तो कमला के प्रयासों को पंक मिले पूरा गाम कमला के साथ खड़ा हो गया तो राज्य सरकार से मिला निर्विरोध निर्वाचन का पुरसकार यह बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है यानि अगर आप सही रास्ते पर हैं तो दूसरों को भी आपके पीछे आना पड़ेगा या यूं कहना चाहिए कि सही रास्ते पर चलने वालों की संख्या आज भी जादा है तब ही तो उत्रप्रदेश की बेटी अरुनिमा सिन्हा ने मुह तोड़ जवाब दिया उन लोगों को जो पूरे समाज को कलुशित कर रहे थे देखिए साहस की ये कहानी आज मेरे लाइफ का सबसे बड़ा सपना पूरा हुआ दुनिया की सबसे उंची चोटी पर हाथों में तिरंगा लिये मुस्कुराता ये जहरा देश की उस बेटी का है जिसने अपने होसलों से आस्मान को जुका दिया जिसके जुनून के आगे डॉक्टर और मेडिकल साइंस भी हारमान बैखे उत्रप्रदेश के अंबेडगर नगर जिले के एक छोटे से कस्पे अकपरपुर की रहने वाली ये बेटी फुटबॉल और वॉलिबॉल की राष्ट्रियस तरकी खिलाडी थी एपरिल 2011 में मैच खिलने के लिए नोईडा जा रही थी कि अकेली लड़की को देखकर लोटेरों ने बद सलू के की अरुणिमा ने विरोध किया तो जलती ट्रेंज से धक्का दे दिया इस हादसे में अरुणिमा का बाया पैर काटना पड़ा तो दाहिने पैर में स्टील की रॉड डाले गई अस्पताल के बिस्तर में जिंदगी की उम्मीदों को कत्रा कत्रा विखरता देख अरुणिमा ने फैसला किया कि वो हार नहीं मानेगी जीत के जुनून को सलाम खुद प्रधान मंत्री ने किया तो सरकार ने भी महस 27 साल की उम्में पदमश्री से नवाजा एवरेस्ट की उंचाई पर पहुँचने वाली वो पहली महिला है जिसने अपने शरीर को बाधा नहीं बनने दिया और अब वो खेल अकादमी के जरिये अपनी जैसी बेटियों को तयार करने का सपना देख रही है ये बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है ए हालात का रोना रोने वाले दो चार कदम चल तो सही मगर जरा तबियत से कि मन्जिल खुद तेरे कदम चूमे अरुनी मा जैसी बेटियां इस एहसास की जीती जाकती मिसाल है तो दिल्ली की जोती अरोरा उम्मीदों को जिंदा रखती एक छोटी सी बेटी की बड़ी कोशिश फूलों की जिंदगी बहुत छोटी होती है और इन फूलों में खुद को तलाशती इस बेटी की जिंदगी भी कुछ ऐसी ही है इस मासूम चेहरे के पीछे गहरा दर्द है कभी नहीं ठीक होने वाली बिमारी थैलसीमिया का दर्द और पिछले 37 सालों से इस हकीकत के साथ जी रही इस बेटी का नाम जोती अरोडा है गाजियाबाद की रहने वाली जोती दिल्ली के प्रतिष्ठित डीपियस स्कूल की होनहार छात्रा थी लेकिन थैलसीमिया से शरीर की लगातार कम होती क्षमता के कारण स्कूल छोड़ना पड़ा साथवी कक्षा के बाद वो स्कूल नहीं जा सकी लेकिन हार मानने की बजाए जोती ने पत्राचार का विकल्प चुना दिल्ल विश्व विद्याले से इंग्लिश लिटरेचर में पोस्ट ग्रेजवेशन की डिगरी हासिल की तो साथ ही लिखने का सिलसिला शुरू किया आज वे दो-दो नॉवल लिखने वाली ऐसी सफल लेखी का बन चुकी है दिन में लेखन का काम करती है तो रात में बतोर एग्जेक्यूटिव ओपरेशन्स अमरीकी सौफ्ट्वेर कंपनी में ओनलाइन सिवाएं देती है ये बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है एक तरफ बेटियां परिवार और समाज का परिचे बन रही हैं तो दूसरी तरफ आज भी हमारे देश में लाखों ऐसे लोग हैं जो अपनी बेटियों को अकेले बाहर शहर से नहीं भेजते हैं टैक्सी, कैब से लेकर बस और ट्रेन हर तरफ असुरक्षा का भाव है उन सभी लोगों को आज हम मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी बेटी से जो ऐसे माहौल में दिया बन कर रोश्णी फैला रही है ये बेटी है मुंबई लोकल की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर मुम्ताज काजी का थावाल मुंबई की चकाचौंध और आर्थिक दुनिया से दूर मुम्ताज प्रतीक है जमीनी बदलावों का विकास की रफ्तार के साथ सामाजिक सोच में परिवर्तन का ग्लैमर और व्यापार के गड़ मुंबई में एक मुस्लिम लड़की ने आज से 30 साल पहले जब ये सपना देखा था तो इसे हकीकत में बदलना लगभग नामुम्किन था पहली बार किसी लड़की ने रेलवे बोर्ड की परिक्षा में बैठने का साहस दिखाया था और 1991 में असिस्टेंट ड्राइवर बनकर मुम्ताज ने अपने साहस भरे सपने को हकीकत में बदल लिया एक दम फिल्मी कहानी की तरह है भारत ही नहीं मुम्ताज एशिया की पहली महिला ट्रेड ड्राइवर है एशिया महादवीप में भारत का महत्व अंतराष्ट्रिय पहचान रखता है ऐसे में एक साधारन से ट्रंक ओपरेटर की बेटी पूरे एशिया में भारत का गौरव बढ़ा रही है सही वक्त पर सही कदम उठाने का फैसला यात्यों की सुरक्षा के लिए जरूरी है तो रफतार वक्त की मांग रोजी पीकवस में भीड़ तो रहती है 1995 में लिम का बुक ओफ रिकॉर्ड में मुम्ताज को जगे मिली तो दूसरी बेटियों ने भी इस ख्षित्र का रुक किया आशंकाओं के बादलों में उम्मीदों का आस्मा दिखा रही ये बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान और अगर आप जानना चाहते हैं कि आखिर कैसे एशिया की पहली ट्रेड ड्राइवर बनने का सपना देखा और उसे पूरा किया मुम्ताज काजी ने तो आपको रूबरू कराते हैं आज हमारे साथ स्टूडियो में है मुम्ताज काजी तो आगर से लिश्टाथ लिए आपको बहुत-बहुत शुक्रिया यहां आने के लिए सबसे पहले आपने कब सोचा कि आप ट्रेंड ड्राइवर बन सकती हैं तो यह आपका सपना था हां मैरे सपना पूरा कैसे हुआ क्योंकि महिलाएं उस वक्त ट्रेंड में ड्राइवर तो छोड़ी है अकेले सफर भी नहीं करती हैं आज भी इस देश में महिलाएं अकेले सफर नहीं कर पाती यह बहुत बड़ी संख्या है उनकी 1988 में स्काइड़ाइज में आया था के लेडिस के नहीं अप्लाइज बड़ इस हाद जोचती थी और यह आया है और जो भी चैलेंज का काम में पहले स्विकार थी तो मैंने सचा यह यह अप्लाइए करूँ और मैंने वही जोब के लिए अप्लाइए किया था और उसके बाद मेरा अप्लाइज में आवर्ड भी आता था और मेरे पास में जैसे एट में थी तो भी टेंथ वाले को भी पड़ाती थी मैसा मेरा पाले से मैस इतना अच्छा रहता था था तो पाहले से मेरे डड़ी मेरे लिए बहुत सुस्ते था कि देखो यह कितना आगे-ागे का सबकर पड अच्छन हो ऐसा दुआ करते थे मुझे आज भी याद है लेकिन आपके दादा और आपके अब्बा जिस परिवेश में जिस माहौल में थे उस वक्त लड़कियों के लिए बहुत पढ़ने लिखने का माहौल नहीं था मैरे पपा एक्षिली रेलिव में है ट्रंक सुपेड़नर जरचवं में वर्किंग करते हैं तो उनके बहुत सरें प्रैंड हैं ना हम तक हो बहुत दो रोज आके बाते करो थे केत a तो तब से मेरे को बहुत इच्छा होती थी कर नहीं कभी बनु तो आपके पापा आपके साथ थे मेरा रिटेंटेस मेरा भायंदर में आया था नंबर तो मेरे पपा मुझे छोड़ने आया थे रिटेंटेस के लिए तो उदर पूरा स्कूल की जो बिल्डिंग थी, तो सब जेन्स केंडिडेट आये थे और में अकली लेडिस थी उदर, तो सब डैडी को पुछ थे आपका लड़का की तर है की तर है, मेरे पपा बोले के नहीं मेरी तो लड़की आई है, तो कोई मानने को तयार नहीं होता था मेरी लड़की आई एक्जाम देने, ऐसा बोले है, मुम्तास जी के पापा के लिए एक बार बहुत अप्छी सी तालिये तो आपके पापा को आसपास के लोगों ने साथ दिया उनका, कि भई बेटी को इतना अच्छा आगे बढ़ा रहे हैं, तो लोगों ने भी सपोर्ट क किया, लोगों को भी अच्छा लगा? किस तरह से उन्होंने रियक्ट किया? मेरे पापा को एक दम दिल को अच्छा लगा और यहां तक कि सभी जितने बॉइस थे हो सभी में को बहन मानते थे और बहुत मदद करते थे और पूरा बैच का ट्रेनिंग फेबरारी से चाल हुआ था और मैं सब्टेंबर में जॉट हुए थी तो पूरे बैच वाले सब ल में बुसावल में बड़ा जोर्नल ट्रेनिंग सेंटर है वहां मेरा थीन मैने का ट्रेनिंग हुआ उपस करके फिर में बॉम्बे आई तो अब आप रोजाना क्योंकि आपके चुट्टियां बहुत कम होती है तो वह चॊनौती परिवार के साथ कैसे तालमिल बैठाती है मुझे मिस्टर का, बच्चों का, इवन मातापिता का सब भी का अच्छा सपोर्ट रहा, तो वो लोग मुझे यह नहीं फिल होने देता के हाँ मेरको छुट्टिया कम है, हमको तो छुट्टी एक भी दिन रेश नहीं रहता है, पूरे फिस्टिफादेस वर्किंग डे रहता ह अच्छा सपोर्ट करते हैं, इवन मेरी लड़की जो अब ही सेकेंड स्टांडर में है, वो तो केजी से अपना बुक्स खुद भरती थी, यानि मेरे पे, यानि मा को इतना तकलिफ नहीं देना, बच्चे लोग खुद अपना अपना कर लेते हैं, जादा करके. तो आपको उससे कोई फर्ट नहीं पड़ता, या आपने उस डिस्क्रिमिनेशन को लड़कियों के साथ होने वाले भेदभाव को कभी नहीं देखा आपने परिवार में भी, समाज में भी और विभाग में भी? हाँ, मैंने कभी नहीं देखा. तो आपको मालूम है उसके बारे में कि लड़कियों के साथ भेदभाव होता है? नहीं, मेरको तो हमारे स्टाफ बेसाब एकदम बहुत कॉपरेटिव है. अब भी मेरा 23 सल कैसे हो गया, मुझे पता भी नहीं चलता कि मेरा 23 सल हो गया, ऐसा इतना, इवन सबर्बन में मेरा, याने लोकल ट्रेंच चलाते है, मेरा 10 सल पूरा कम्प्लीट हो गया. तो इतना, हमको एक भी दिन रेश नहीं रहता, तो इतना जली-अली ऐस जाता है, समझ में भी नहीं आता कि इतना जली 10 सल हो गया, ऐसा लगता है. तो एक बार बहुत अच्छी सी तालिया मुंबई रेलवे के लिए भी, जिन्होंने मुम्ताज काजी को इतना सहयोग किया. रेल्वे विभाग में मुम्ताज के लिए अब तक क्या किया है मुम्ताज का आगे का सफर किस तरह से रहने वाला है इस पर भी बात करेंगे लेकिन एक छोटे से प्रेक की बात ब्रेक के बाद स्वागत है आपका अब के बरस मोहे बिटिया ही दीजो हम ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि देश के अलग-अलग हिस्सों में नजाने ऐसी कितनी बेटियां है जो देश का नाम रोशन कर रही है और मुम्ताज काजी से हम बात कर रहे हैं उनके सफर के बारे में मुम्ताज ये बताईए कि आपने 23 साल पहले जो काम शुरू किया आपको लगता है कि जितनी लड़कियां आनी चाहिए थी उतनी लड़कियां आ गई है इस आपके पेशे में अभी अभी आ रही है लेकिन स्टार्डिंग में जब ही मैं आई तो मेरे बाद 10 साल तक कोई आई ही नहीं यानि 10 साल के बाद एक लड़की आई वो अभी है वो अभी गुज ड्राइवर है और अभी दो-तिन साल में असेशन ड्राइवर में जब आपने शुरू किया तो आपने आसपास और आपके रेल्वे विभाग में लोगों ने देखा लड़कियों ने देखा कोई ऐसा नहीं हुआ जो आपसे उत्साहित हुआ मोटिवेट हुआ और फिर आगे आया इस क्षेत्र में यह जॉब ऐसा हार्ड डूटी भी आपने शुरूपार कोई जाता है जैसा एकडम पूरा वजन अईसा उपर जो चड़ते है तब भी कितना ठकान लगते हैं और पहले आसेशन ड्राव में पूरा इंजन चेक करना पड़ता है तो उसमें कितनी बार चड़ना उतरना पड़ता है नीचे का फिल राउंड पू वो भी call out करना पता है पूरा, तो ऐसा एकदम easy job नहीं है, even कभी signal, signal danger कभी pass हो जाता है, तो assistant driver को भी responsible मारना जाता है driver के साथ-साथ, तो ऐसा सब दिक्कत है, उससे सब लोग, कितने लोग अगर आना भी चाते है, तो इसना रिसकी दिखके आते नहीं है, और even हमारी जो exam जो है वो भी एकदम tough रहती है, क्योंकि पहले return test, psychological exam है, तो वो सभी लोग पास नहीं कर पाते है, psychological exam, फिर कोई pass भी होता है, तो medical में यह हो जाते है, क्योंकि medical इसमें A1 category है, A1 category 6x6 eye vision होना चाहिए, BP sugar अगरे नहीं होना चाहिए, तो ऐसा सब medical fitness होना चाहिए, psychology की बराबर होना, तो वो इसमें कितने cut हो जाते हैं, यानि आना चाहते हैं, तो भी नहीं आपाते हैं, मुम्ताज ये बताइए, कि आपने सोचा कि आप train driver बनीगी, आप बन भी गई, पिछले 23 सालों से आप, अपने आपको कितना संतुष्ट महसूस करती हैं, आपको लगता है कि आपको यह करना था, या इससे आगे भी कोई ऐसा मुकाम है, जो अभी पाना है, मैं पूरा-पूरा संतुष्ट हूँ, मुझे जो करना था, वो मुझे करने मिल रहा है, तो मैं उससे बहुत संतोस है, मुझे, AC प्लस DC सेक्शन में भी काम किया, तो मेरे हिसाब से AC को भी लड़की नह पर गर्व होता है, हाँ, सबीक होता है, आपको रेलवे ने कितना उतसाहित किया, रेलवे की तरफ से आपको कभी कोई पुरसकार, कभी कोई इस तरह का मनोबल बढ़ाने का प्रयास हुआ, जिससे कि आपको लगे कि भई, रेलवे का आप बड़ा नाम है, आप रोशन कर र महिला है, और जब भी वुमन्स डे आता है, तब भी अच्छा सम्मान करते हैं, जी आपको, लेकिन दूसरी महिलाएं आएं, इसके लिए भी रेलवे की तरफ से प्रयास हुआ, तो हमारा प्रोग्राम देखके तो और सब लेडिस आने की कोईस कर गया, इंसा आला और लेड आपका क्या सपना है, मुम्ताज, जो बाकी रह गया है, जिसे पूरा करना है? मैं सुछती हूँ कि अभी भी यही लाइन में मैं कंटीनिर हूँ, और हमारे उसमें बोलते हैं कि सफर की दूआ जल्दी कबूल होती है, तो मैं यह लाइन छोड़ना नहीं चाहती है, मैं सफर ही चालू रखूँगे. क्या कभी कोई सूपर फास्ट ट्रेंज चलाने का भी सपना देखती हैं क्योंकि बुलेट आ रही हैं, मैट्रो आ रही हैं, आपको लगता है कि उस तरफ भी आप उधर भी आप जाएं या फिर मुंबई की लोकल में हैं? इंसा अला आगे, देखूंगे अभी तो बच्चे छोटे हैं, अभी तो ये लाइन से में संत्रुष्ट हूँ अभी जो है, उसे संत्रुष्ट हूँ और इंसा अला आगे मेल एक्सप्रस भी चलाऊंगे. कुछ स्टूडेंट्स हैं, जो अपने भविश्य का, अगर कहें, समारने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी आपसे कुछ पूछना चाहते हैं. हलो मैम, मेरा नाम पूजा मिश्रा है, मेरा सवाल आपसे यह है, कि जब आप पहली बार ट्रेन के इंजन में बैठी और आपने ट्रेन चलाई, तो एक्सप्रियंस कैसा था? मुझे तो बहुत ही खुशी हुई, कि मेरा कितने सालों का सपना पूरा हो रहा है, तो मुझे डर नहीं लगा, बहुत ही खुशी हुई. खुशी के साथ साथ आपने उसको कैसे, मतलब कितना टाइम आपने पहली बार ट्रेन में दिया, उसका एक्सप्रियंस किस तरह का था, मतलब एक डर थी, एक आशंका थी कि कैसे चलाएंगी ट्रेन, इतने लोग पैसेंजर्स थे? नहीं, सबर्बन ट्रेन मेंने 5 जैनुआरी 2005 में पहले दिन सबर्बन ट्रेन चलाए, तो पहली ट्रेन बेलापूर थी, तो हमारे साथ एक मोटर में जावेद मिर्जा साब आये थे, याने फर्स दे था इसके लिए आये थे, के हिम्मद लेकिन मुझे अच्छा खुसी कि आप लड़कियों को ट्रेन ड्राइवर बनाने के लिए कैसे प्रेयरित करती हैं, मैं सुछती हूँ कि दुनिया में कोई भी काम मुश्किल नहीं, अल्ला ताला का नाम लेके आप उन काम सुरू करेगे और मेहनत से करेगे, तो अपने को अल्ला ताला कम्याभी देता है, नमस्ते मैं, मैं आपसे पूछना जाती हूँ, आज आप सब के लिए प्रेयर्णा हैं लड़कियों के लिए, क्या आपको भी किसी से प्रेयर्णा मिली थी जब आपने इस लाइन में आने के सोची थी? याने, इन्दीरा गांदी जी को मैं देखती थी, तो मैं सुस्यक्ति कितना बड़ा इकड़ मेरे अउनको पाहले से बहुत, उनसे एकड़म पेरीद होती थी, कि पूरे वर्ल्ट में उनका नाम कितना रोशन है, तो आईसा इन्दीरा गांदी फिर किरन वेधी उनका नाम स मुम्ताज बहुत बहुत शुक्रिया यहां आने के लिए हमारे स्टूडियो में मुम्ताज काजी ने पहल की तो समाज भी उनके साथ हुआ शुरुवाती परेशानिया हर किसी के सफर की हाकीकत हो सकती है लेकिन जरुरत है इनसे पार पाने की इसलिए हम गुजारिश कर रहे हैं देश की बेटियों से कि वो इस सच को समझें कि देखने वाला तेरा खुबसूरत आगास देखेगा तु होसला रख यह जमाना तेरी परवास देखेगा हमारी ये कोशिश आपको कैसी लगी हमें अपनी राय जरूर भेजे आपकी आसपास ऐसी कोई बेटी हो तो हमें उसके बारे में भी बताएं अगले हाफते फिर मिलेंगे आपसे कुछ और नए चेहरों के साथ तब तक हमें दीजी अनुमती नमस्कार कर दो हमें लगी है